Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number 121 है यूपी पीसीएस के लिए और 13 जून को एग्ज़ाम है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज डेट है 2 फरवरी 2021 जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर करिए। तो रिंग ऑफ फायर संबद्ध है भूकंप से, प्रशांत महासागर से, ज्वालामुखी से या फिर जंगल की आग से। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए करिए। रिंग ऑफ फायर का संबंध किससे है बताइए? जंगल की आग से नहीं, ज्वालामुखी और प्रशांत महासागर और भूकंप से है, ठीक है। तो फर्स्ट टू थ्री तो हो जाएगा इसका आंसर केवल एक दो तीन। तो देखिए रिंग ऑफ फायर जो है प्रशांत महासागर द्रोणी में स्थित वह क्षेत्र है जहां बड़ी संख्या में भूकंप और ज्वालामुखी विस्फोट होते हैं। विश्व के पिछहत्तर प्रतिशत से अधिक जो एक्टिव वॉल्केनो हैं वो इसी क्षेत्र में पाए जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह यानी एस्टेरॉयड छोटे खगोलीय पिंड हैं जो निम्नलिखित में से किन ग्रहों के मध्य पाए जाते हैं? प्रश्न इंपॉर्टेंट है और रिपीटेड भी बहुत बार पूछा गया होगा, वो कई बार बताया होगा टेस्ट सीरीज में। इसका उत्तर क्या है? मंगल और बृहस्पति के बीच। तो क्षुद्र ग्रह या एस्टेरॉयड जो है मंगल और बृहस्पति की कक्षा के बीच पाए जाते हैं, सीधे सीधे याद रखिएगा। भारत की काली मिट्टी निम्नलिखित में से किसके उत्पादन के लिए उपयुक्त होती है? तो काली मिट्टी जो है जिसको रेगुर सॉइल भी कहते हैं, कपास की फसल के लिए उपयुक्त है। अगर यहाँ लेटराइट होता, लेटराइट किसके लिए है? लेटराइट है काजू के लिए, टेपिकोया के लिए। तो काली या रेगुर मिट्टी एक परिपक्व मिट्टी है जो मुख्यतः दक्षिणी प्रायद्वीप पठार के लावा क्षेत्र में पाई जाती है। काली मिट्टी कपास की फसल के लिए बहुत उपयोगी होती है। कार्डमम पहाड़ियाँ इनमें से किन की सीमाओं पर स्थित हैं? ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न। कार्डमम जिनको बोलते हैं हिंदी में इलायची पहाड़ियाँ, यह है तमिलनाडु और बताइए कर्नाटक? नहीं, कर्नाटक नहीं है, जहाँ जहाँ कर्नाटक है उसको हटाइए, केरल और तमिलनाडु सी। तो कार्डमम हिल्स जो हैं इलायची पहाड़ियाँ या इलायची मलाई का अंग्रेजी रूपांतरण है। यह भारत की दक्षिणी पहाड़ियाँ हैं, यह केरल और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित है बताइए इनमें से। भारत का कौन सा क्षेत्र है जो मृदा अपरदन यानी सॉइल इरोजन से अत्यधिक प्रभावित है? मालवा पठार, आंध्र तटीय क्षेत्र, उत्तर प्रदेश तराई या फिर चंबल घाटी बताइए। देखिए जो चंबल घाटी है ना सबसे ज़्यादा प्रभावित है। मध्य प्रदेश में चंबल तथा अन्य नदियों में लगातार आने वाली बाढ़ों से विशाल भूमिखंड अपरदन से प्रभावित होकर बीहड़ बन गए तथा यह कृषि के लिए अयोग्य हो गए।
इनमें से कौन सा स्थान सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है? बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, लेह। देखिए है तो सारे के सारे वृष्टि छाया क्षेत्र में, लेकिन सबसे कम जो इनमें प्राप्त करता है वो है लेह। तो प्रश्न में दिए गए चारों स्थान जो है वृष्टि छाया प्रदेश में स्थित है, किंतु इनमें से सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है लेह। कौन सा बंदरगाह भारत के पूर्वी तट पर स्थित नहीं है? भारत का पूर्वी तट, यह है इंडिया का सुंदर सा मैप, तो यानी यहाँ स्थित होने चाहिए सारे, जो नहीं होगा वो इधर होगा, फिर पश्चिमी तट पर होगा। तो चेन्नई पूर्वी तट पर है, कांडला गुजरात में है, तो यही नहीं है, पश्चिमी तट पर है। पारादीप उड़ीसा में, तूतीकोरिन तमिलनाडु। तो देखिए तूतीकोरिन हो गया, पारादीप हो गया तथा चेन्नई बंदरगाह पूर्वी तट पर स्थित है। कांडला बंदरगाह गुजरात में स्थित है, तो पश्चिमी तट पर हो गया वो। निम्नलिखित में दामोदर किसकी ट्रिब्यूटरी है? दामोदर किसकी सहायक नदी है? हुगली की नहीं है, बताइए किसकी सहायक नदी है, किसकी है? सॉरी, गंगा की नहीं है, पद्मा की नहीं है, स्वर्णरेखा की नहीं है, हुगली की होगी ना फिर। तो दामोदर नदी जो है हुगली की ट्रिब्यूटरी है, हुगली की सहायक नदी है। इस नदी की लंबाई है कितनी? 541 किलोमीटर, हाँ, जिसमें से 240 किलोमीटर लंबा भाग बिहार में, शेष जो है पश्चिम बंगाल में है। दामोदर नदी पश्चिम बंगाल के मैदानी भाग में हुगली नदी में मिलती है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, कारागम धार्मिक लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? कारागम धार्मिक लोक नृत्य किससे संबंधित है? तमिलनाडु का है। तो तमिलनाडु के लोक नृत्य हैं पिन्नल, कोलाट्टम, कावड़ी, कारागम और Kummi. The Himalayan mountaineering institute निम्न में से कहाँ स्थित है? The Himalayan mountaineering institute स्थित है कहाँ पर? पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में। तो the Himalayan mountaineering institute जो है दार्जिलिंग में स्थित है, और दार्जिलिंग कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल, कुछ सिक्किम समझते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? नॉर्वे की ओस्लो, ठीक है, फ्रांस की पेरिस, जर्मनी की बर्लिन, डेनमार्क की तो कोपेनहेगन होनी चाहिए ना। तो करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, इनकरेक्ट है, पहला ही आंसर है। तो डेनमार्क की जो कैपिटल है वो कोपेनहेगन है। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित शैल तंत्रों में से कौन भारत में कोयला डिपॉजिट का प्रमुख क्षेत्र है? प्रश्न इंपॉर्टेंट है, रिपीटेड है, आसान है, सबको पता होगा कहाँ पर है। गोंडवाना क्षेत्र में है कोयला तंत्र।
तो गोंडवाना काल की चट्टानों में आधुनिक भारत में विशाल कोयला राशि पाई जाती है। इनमें कोयला की छः मीटर से लगातार, इनमें कोयला की छः मीटर से लगातार चौबीस मीटर तक जो है तह पाई जाती है कोयले की। इन चट्टानों में भारत के आठ प्रमुख कोयला क्षेत्र पाए जाते हैं। दामोदर घाटी, बराकर घाटी, राजमहल की पहाड़ियाँ, महानदी घाटी, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, गोदावरी घाटी और सतपुड़ा। ये पूछ लिया जाता है कि कहाँ कहाँ है गोंडवाना तंत्र। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? ये पहले नहीं है, फैले। उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को ना भाबर कहा जाता, ना खादर कहा जाता, ना दून कहा जाता, तराई कहा जाता, तराई। तो उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान तराई कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। किम्बरले स्वर्ण खान के लिए प्रसिद्ध है, डोनाबास क्षेत्र कोयले के लिए प्रसिद्ध है। करेक्ट है, इंटरचेंज करूँ। किम्बरले सोने की खान के लिए करेक्ट है, डोनाबास कोयला के लिए, दोनों के दोनों करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अंतिम प्रश्न है ये, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? अम्मान की जॉर्डन, बिश्केक की तजाकिस्तान, उलन बटोर की मंगोलिया, साइना की यमन। देखिए डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं यूपीपीसीएस में और एक प्रश्न जरूर आता है कैपिटल वाला। कोई साल छूटा तो छूटा, वरना मैच करने के लिए जरूर पूछा जाता है कि कौन किसका कैपिटल है, और विश्व स्तर पर पूछते हैं। तो अम्मान की जॉर्डन करेक्ट ही लग रही है, उलन बटोर मंगोलिया करेक्ट ही लग रही है, तजाकिस्तान की बिश्केक सही है या फिर यमन की सनाइया सही है, या उनमें से गलत है बताइए। ए तो करेक्ट कर दिया, सी करेक्ट कर दिया, बताइए बी या डी? बी या डी? बी। बिश्केक है किर्गिस्तान की राजधानी, ठीक है, तजाकिस्तान की नहीं है। तो ये प्रश्न पंद्रह, इनकी प्रैक्टिस आपको करनी है कम से कम एक बार। धन्यवाद। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर एक सौ इक्कीस तक पहुँच सकते हो। तेरह जून को एग्ज़ाम है यूपीपीसीएस का, हर दिन प्रैक्टिस करते रहें।